UPA में GDP ग्रोथ था 6.8 एवरेज नरंदर मोडी की सरकार में GDP ग्रोथ हो गया 5.9 एवरेज इसका जिमेदार चीन है या पाकिस्तान है बता दीजे फिस्कल डेफिसिट एज परसंटेज और जीडीपी फिस्कल डेफिसिट एज परसंटेज और जीडीपी सर वो था 4.7 UPA के टाइम पर नरंदर मोडी की सरकार में हो गया 5.1 एवरेज इसका जिमेदार कौन है कि आखिर आप अगर जीडीपी हमारा 5.9 इंडिय गॉर्मेंट करा तो फिर अनिम्प्लॉइमेंट रेट कितना है आखिर 2011 से एम्प्लॉइमेंट सर्वे नरंदर मोडी क्यों नहीं कराते बेटा को क्यों चुपाते हैं ये वाइट पेपर सर मोर रिटरिक है दैन सबस्टें स्ठाइब का ठीर श्राइब काूर्मेंट सर्वेंट बात वाज़े कर देना चाहता हूँ, कि मैं इंडिया में नहीं हूँ, मगर वतन अजीज का हूँ, और मेरा मामला ऐसा है कि मैं अब लाइन आफ एक्शन पर हूँ, भारत की राजनीती में, अगर कोई लाइन आफ एक्शन पर है तो मैं हूँ, सर मेरे चंद सवालात हैं, जो म 6.8 एवरेज, नरंदर मोडी की सरकार में GDP ग्रोथ हो गया 5.9 एवरेज, इसका जिमेदार चीन है या पाकिस्ताने बता दीजे, फिस्कल डेफिसिट ऐस परसंटेज ऑफ जीडीपी, फिस्कल डेफिसिट ऐस परसंटेज ऑफ जीडीपी सर, वो था 4.7 यूपी ए के टाइम पर, नरंदर मोडी की सरकार में हो गया 5.1 एवरेज, इसका जिमेदार कौन है, हाँ पाकिस्तान है, सभी कह रहे हैं आप, मान ल इसकलेशन है, यूपी ए के हकूमत में 8% था, नरंदर मोडी की सरकार में 5% है, मगर क्या ये बात सच नहीं है, कि जो गलोबल टेल की खीमतें थी 2008 से 14, वो एक बैरल 100 डालर के ओपर बिकता था, अब 2015 से 2021 तक एक बैरल आईल 55 डालर से 70 डालर के दर्मयान में था, तो ये क् आपकी मेहनत नहीं है, इसमें external reasons है, मेरा चोहता सवाल ये है सर, कि आखिर आप अगर GDP हमारा 5.9 इंडिये गॉर्मेंट करा तो फिर unemployment rate कितना है, आखिर 2011 से employment survey नरंदर मोडी क्यों नहीं कराते हैं, डेटा को क्यों चुपाते हैं, आप करवाईए survey, हाँ, ला लीजे, ला ल ला लीजे, ये PLF हुआ था 2018 में, उसके बाद अब कहा हो रहा है, नहीं हो रहा है, ला लीजे, तो कम से कम NSO को बोल कर, ये survey करवा दीजे, अच्छा consumption survey 2017 से रुका हुआ है, सर, आप finance producer होते तो शायद आ जाता, आपकी खाबिलियत और आपकी हैमियत महा पर नहीं है, मैं अ 43 रुपिये, 2014 में हुआ 33 रुपिये, अब मैं इतने माहर तो नहीं हूँ, मेरा मोटा मोटा सवाल है, अब डॉलर है 33 रुपिये, ये कौन जिमेदार है इसका सर, 33 रुपिये क्यों हो का है डॉलर, माने net increase जो है, वो 23 रुपिये का है, तो अब ये demand इतना डॉलर का क्यों है इसका जिमेदार कौन है, इसका जवाब शायद मोहतरमा देंगी, अच्छा सर, आप देखिए, फॉरन करंसी रिजर्फ बोलते हैं, 2011 में बिल्कुल सही है, 294 बिलियन डॉलर था, 2013 तक वो 256 बिलियन हो गया, अब मैं वाइट पेपर आप पढ़ेंगे, न्यू चैनल ओपन बैर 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 नंबर क्या है भाई, नंबर तो बता दीजिए, न्यू चैनल ओपन बैर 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 नंबर ही नहीं मालूम होता है, अच्छा सर, एक और सवाल मेरा है, हेल्थ एक्सपंडिचर फ्रम पॉकिट ठीक है, 2005 में 69 परसंट था, 2014 में 64.2 हो गया, तो अब का नंबर क है, बताईए ना, आपके आपके दोर में क्या नंबर है वो, वो नंबर ने बता, मेडिकल कॉलेज खोल दिये, नंबर क्या है खर्चे का, तो ये जो वाइड पेपर है, एटलीस दोहजार बीस का जिटा दे दो आप, ये वाइड पेपर सर, मोर रिटरिक है, देन सबस्टे डी मॉनिटाजेशन के बाती नहीं कर रहे, डी मॉनिटाजेशन तो बरबाद कर दिया देश के गरीबों को, इसका जिकर ही नहीं करेंगे, तो मास्टर स्ट्रोक था आपका, मगर बरबाद हो गए, सर, मैं कंक्लूजन में क्योंकि आपने अकलमन कहा है मुझे, कम टाइम मे बोलने वालों को, तो मैं सरकार से आपके जरी से मतालबा करता हूँ कि एक वाइट पेपर, ये निकालिए, कि दोहजार चौदा में एकलाख के मॉब लिंचिंग से दोहजार चौबीच तक कितने मुसल्मानों का मॉब लिंचिंग हुआ, कितने घर बुल्डोजर तोड़े गए, सर मैं खतम कर रहा हूँ सर, खतम कर रहा हूँ, और साथी साथ आप एक वाइट पेपर जारी कर दीजिए, कि चीन दोहजार स्क्वेर किलो मिटर पर खबजा करके बैटा है या नहीं है, डेप सांग, डेम चाक हमारे पास है या नहीं है, और आकिर में, यू पी ए के वक्त में माइनारिटीज बजट में फ्री कोचिंग था, आपने बन कर दिया, मौना आजाद फांडेशन आपने बन कर दिया, मौना आजाद फेलोशिप आपने बन कर दिया, फांडेशन तो, नाइन, टेन, ट्वैल्ट माइनारिटीज के बच्चों को स्कॉलरशिप मिलते यह होगी कि आपके पास 2014 में एक मुस्लिम वजीर था अब तो एक भी नहीं है एक भी नहीं है अजीब है मामला अब आप देख लीजिए तो यह बात है सर और फिसर यह वाइट पेपर में आप देखें सर यह वाइट पेपर में बिजनस टैंडर्ड का एक आर्टिकल का जिकर है मिस्टर शंकराचारिया का यह शंकराचारिया साब जो है मिस्टर शंकराचारिया ना रिटरिक पर रिटरिक लिए ने आप उसका तोथे की तरह की लिख दिये उसको ना नंबर्स हुए ते वो तो यह जो वाइट पेपर है सर यह मो रिटरिक सबस्टेंस है मैं उम्मीद करता हूँ कि कल तक देश के बदान मंत्री वो वाइट पेपर जारी कर देंगे कि कितने मुसल्मानों का अपने मरजनलाइज कर दिया बुल्डोजर से घर तोड़े गए कितनों को इंकाउंटर हुआ कितने जेल में है यूए पीय में और चीन कितने जमीन पर खब्जा करके ब करता हुए बहुत बहुत शुक्रिया सर्थ